Hello friends, welcome in monikakirasoi। तो आज हम बनाने जा रहे हैं कंटोला की सब्ज़ी, जिसे हम आलू और प्याज के साथ बनाएँगे। एक बार आप इसे बनाकर देखिए, बच्चों को बहुत पसंद आएगी, बड़े तो इसे खाएँगे ही, साथ में बच्चे भी आपसे इसे दोबारा ज़रूर बनवाएँगे। दिखने में बहुत छोटी सी होती है सब्ज़ी, लेकिन गुणों से भरपूर है। इसमें बहुत से ऐसे मिनरल्स, विटामिन, प्रोटीन पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है। सरसों को तेल को हम गरम कर लेंगे और उसमें मैंने गरम होने के बाद में डाल दिया है आधा चम्मच जीरा और एक बड़ा कटा हुआ प्याज। प्याज को हम हल्का गुलाबी होने तक भून लेंगे। गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अगर मेरी रेसिपीज़ आपको पसंद आती हैं तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। प्याज हमारा भुन चुका है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी हरी मिर्ची एक कटी हुई, दो मीडियम साइज़ के आलू जिन्हें मैंने धोकर काट लिया है छीलकर, और हमारा कंटोला। अब इसमें हम डालेंगे स्पाइसेस। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। नमक स्वाद अनुसार, और आधा चम्मच इसमें मैंने ऐड किया है सौंफ पिसा हुआ। इन सबको स्पाइसेस को अच्छे से मिक्स करके इसे हम ढककर 10 मिनट तक कुक होने के लिए रख देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं और सब्जी हमारी कुक हो चुकी है, आलू हमारे गल चुके हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच अमचूर पाउडर। आधा चम्मच अमचूर पाउडर मैंने इसमें ऐड कर दिया है और हमारी कंटोला की सब्ज़ी रेडी है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में रख सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सब्ज़ी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। बड़ों को तो ये पसंद आएगी ही, बच्चे भी इसे ज़रूर दोबारा बनवाएंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए। Thank.